बच्चों, आज अब हम चलिए शुरू करते हैं बीएसटी का तीसरा चैप्टर या तीसरी यूनिट, तीसरी इकाई हम इसे हिंदी में कह सकते हैं, जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसका नाम है निजी, सार्वजनिक एवं ग्लोबल उपक्रम। अब इसे पहले हम इंग्लिश में ट्रांसलेट कर लेते हैं। निजी को हम कहते हैं प्राइवेट और सार्वजनिक को हम कहते हैं पब्लिक और ग्लोबल उपक्रम को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? ग्लोबल एंटरप्राइजेस। ये जो तीनों टर्म्स हैं हम इन्हें एक एक करके समझेंगे। आइए सबसे पहले समझते हैं निजी, निजी क्षेत्र क्या है। निजी क्षेत्र को समझने से पहले बच्चों, अगर आपने गौर किया होगा तो ये जो निजी शब्द है वो आप आजकल रेगुलर लाइफ में अपने सुन रहे होंगे। कहने का मतलब है आप लोग सुनते होंगे कि ये इस सेक्टर का प्राइवेटाइजेशन हो गया या किसी और सेक्टर का प्राइवेटाइजेशन हो गया, मतलब बहुत सारे व्यवसाय ऐसे हैं जिनका निजीकरण कर दिया गया। क्यों कर दिया गया होगा, क्या आप बता सकते हैं? बिल्कुल सही, क्योंकि निजीकरण से ऐसा लगता है या ऐसा होता भी है कि ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाया जाता है। क्योंकि निजीकरण होने के बाद क्या चीज़ें होती हैं? निजीकरण होने के बाद जो संसाधन हैं उनका जो है पूरी तरीके से उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ निजीकरण होने के बाद जो नई नई तकनीकें हैं उसका इस्तेमाल करके कार्य को और अच्छी तरीके से सही समय पर कराया जाता है। मैं ऐसा नहीं कह रही कि पब्लिक सेक्टर में ऐसा नहीं होता है, लेकिन आजकल जो ट्रेंड चल रहा है मैं उसकी बात कर रही हूँ कि ट्रेंड यही है कि बहुत से ऐसे सेक्टर्स हैं जो कि पहले पब्लिक सेक्टर्स थे, आज उनको कन्वर्ट कर दिया गया है प्राइवेट सेक्टर्स में या उनका निजीकरण कर दिया गया है। अब इसको जानने के बाद आइए हम जानते हैं कि निजी क्षेत्र जो होते हैं उनका अर्थ क्या है। जो निजी क्षेत्र के उपक्रम जो होते हैं उनकी जो स्थापना होती है निजी स्वामित्व के रूप में होती है। अभी निजी स्वामित्व को अगर हम इंग्लिश के हम सिंपल वर्ड में बोलें तो आप क्या ट्रांसलेट कर सकते हैं इसको? निजी स्वामित्व यानी प्राइवेट ओनरशिप। मतलब अगर कोई इंडस्ट्री या एंटरप्राइज बनता है या स्टार्ट होता है तो उसका जो ओनरशिप होगा या उसका जो स्वामी होगा वो प्राइवेट या निजी होगा। कुल मिलाकर के कहने का अर्थ ये है कि उसमें जो सरकार का जो हस्तक्षेप है स्वामित्व की दृष्टिकोण से नहीं होगा। शासन के द्वारा जो नीतियां एवं नियम बनाए गए हैं, भले ही उनको इन प्राइवेट सेक्टर्स को फॉलो करना पड़ेगा या पालन करना पड़ेगा, लेकिन जो सरकार है, चाहे वो राज्य सरकार हो चाहे वो केंद्रीय सरकार हो, उनका जो स्वामित्व के दृष्टिकोण से इन निजी क्षेत्रों में हस्तक्षेप नहीं होता। आइए अब हम कुछ उदाहरण से इन निजी क्षेत्र को और अच्छी तरीके से समझते हैं। जैसे कि आपने सुना ही होगा, अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप, ये रिलायंस ग्रुप है जिसे आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, जो बहुत सारे सेक्टर्स में काम करती है, जैसे कि Reliance capital, Reliance communication, Reliance infrastructure, इसके अलावा Reliance health, Reliance entertainment and Reliance power. और एक उदाहरण देखते हैं, आदित्य बिरला एंड ग्रुप। आपने इसका आदित्य बिरला का बिरला सन लाइफ इंश्योरेंस भी सुना होगा, इसके अलावा आपने अल्ट्राटेक सीमेंट भी सुना होगा, फिर आइडिया जो सेल्यूलर कंपनी है वो भी आदित्य बिरला एंड ग्रुप की है। एक और अच्छे उदाहरण से समझते हैं इसे हम, रतन टाटा ग्रुप। अब इस ग्रुप को आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, टाटा एआईजी इंश्योरेंस कंपनी है, इसे आपने सुना ही होगा। इसके अलावा Tata capital, Tata communication, Tata consultancy, Tata motors, Tata power और टाटा स्टील्स। तो ये जो हैं वो एक निजी कंपनियां हैं। ये क्या करती हैं, अपने कार्य को निजी रूप में करती हैं। इन्होंने अपना जो ब्रांड नेम है उनको विभिन्न उद्योगों में लगाया है, अपनी पूंजी विभिन्न उद्योगों में लगाई है और अपने नाम से विभिन्न उद्योगों में व्यवसाय करना शुरू किया है। आइए अब हम कुछ परिभाषाओं के माध्यम से इस निजी क्षेत्र को और अच्छी तरीके से समझते हैं। जो पहली परिभाषा है वो सर ए एच हैंसन ने दी है। उनके अनुसार निजी क्षेत्र से आशय व्यक्तियों के स्वामित्व एवं संचालन के अंतर्गत आने वाले औद्योगिक, कृषि, वित्तीय तथा वाणिज्यिक संस्थाओं से है। एक और परिभाषा देखते हैं, सर ए एन माल्या के अनुसार है ये, निजी उपक्रम से आशय निजी स्वामित्व में स्थापित ऐसे उपक्रमों से है जो कि औद्योगिक एवं वाणिज्यिक क्रियाओं में संलग्न होते हैं। तो अगर हम इसका जो निष्कर्ष निकालें तो हम यह कह सकते हैं कि निजी क्षेत्र ऐसे क्षेत्र होते हैं जहाँ पर जो व्यक्तियों का स्वामित्व होता है एवं उनका संचालन होता है, वह क्या होता है? अलग-अलग या विभिन्न क्षेत्रों में होता है, चाहे वो औद्योगिक क्षेत्र हो, चाहे वो कृषि क्षेत्र हो, चाहे वाणिज्यिक क्षेत्र हो, चाहे वित्तीय क्षेत्र हो, तो वहाँ पर उन क्षेत्रों को क्या कहा जाता है? निजी क्षेत्र कहा जाता है। अब बच्चों हमने निजी क्षेत्र को अच्छे तरीके से समझ लिया है, तो आइए अब इसकी कुछ विशेषताओं को भी देखते हैं। अब निजी क्षेत्र के लक्षण या विशेषताएं देखते हैं। बच्चों पहली जो विशेषता आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो है निजी संपत्ति पर अधिकार। अब जो यहाँ पर निजी साहसी होते हैं, मतलब जो व्यवसायी होते हैं, उनका जो है व्यावसायिक संपत्ति पर तो अधिकार होता ही है, साथ ही साथ उनकी निजी संपत्ति पर और भी कई संपत्तियों पर अधिकार होता है जिन्हें वह व्यवसाय के द्वारा जो लाभ अर्जन करते हैं उनसे बनाते हैं। फिर बात आती है निजी लाभ की प्रेरणा। अब जब ये लोग निजी कार्य करते हैं, उनसे अच्छा लाभ कमाते हैं, तो यह उनके लिए एक प्रेरणा का काम करती है। तभी तो जो आपने देखा कि एक जो है नाम वो कई क्षेत्र में कार्य कर रहा है ना, कुछ जो है वाणिज्य के क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं, कुछ जो है एंटरटेनमेंट के, कोई पावर के क्षेत्र में, कोई कम्युनिकेशन के क्षेत्र में, कोई इंश्योरेंस के क्षेत्र में, मतलब अलग-अलग क्षेत्र में सेम ब्रांड नेम चल रहा है। क्या कारण हो सकता है? इसका एक ही कारण होता है कि लाभ अर्जन, और लाभ अर्जन जो होता है यहाँ प्रेरणा का कार्य करता है। अगला जो बिंदु है वो कहता है पूर्ण स्वतंत्रता। अब जो व्यवसायी होता है उसको उद्योग का चयन, प्रबंध और संचालन ये करने की पूर्ण स्वतंत्रता होती है। आगे बढ़ते हैं हम अगले या चौथे जो है इसके महत्व या विशेषता को देखते हैं। कहता है कि स्वामित्व, प्रबंध एवं संचालन। इसमें क्या होता है कि निजी क्षेत्र जो होता है उसमें जो उसका स्वामी जो होता है वही उसका प्रबंधन भी देखता है, साथ ही साथ वह उसका संचालन भी करता है। अब क्या होता है, ये जो आप विभिन्न क्षेत्रों में इस निजी क्षेत्र को बढ़ते हुए देखते हैं कि एक ब्रांड है वो कई एरिया में काम कर रहा है, तो क्या एक व्यक्ति इन सारे एरियाज़ को कंट्रोल कर सकता है? नहीं, देखो वो होल सोल तो वही रहता है, मतलब सर्वे सर्वा वही रहेगा, लेकिन उसके बहुत सारे अधिकारी क्या होते हैं, अलग-अलग क्षेत्र के व्यवसायों को कंट्रोल करते हैं, जो अलग-अलग व्यवसायों में होने वाली लाभ और हानि का रिपोर्ट फाइनली किसके पास सबमिट करते हैं, जो मेन ओनर है, मतलब जो मुख्य स्वामी है उसके पास। तो इसका जो जब मीटिंग्स होती हैं, कोई समस्या आती है, तो उस पर जो निर्णय लिया जाता है, अंतिम निर्णय वो उसी स्वामी का होगा। इसलिए यहाँ पे कहा गया है कि जो स्वामित्व, प्रबंधन एवं संचालन जो है वह इसकी एक मुख्य विशेषता है। आगे बढ़ते हैं, अगली विशेषता को देखते हैं।
अगली विशेषता है नियमन एवं नियंत्रण। अब यहाँ पे क्या होती है, जो निजी क्षेत्र में जो नियमन एवं नियंत्रण वाली बात है वो सरकार के द्वारा बनाए गए सारे नियमों के अंतर्गत ही होती है। जो अगली विशेषता कहती है कि स्वतंत्र प्रतिस्पर्धा। अब ये जो है यह इस जो निजी क्षेत्र है उसका एक मुख्य विशेषता भी मानी जा सकती है। क्यों? क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं मार्केट में कई ऐसे लोग हैं या व्यवसायी हैं जो एक ही तरह के व्यवसाय कर रहे हैं, तो वहाँ पे कंपटीशन है, मतलब प्रतिस्पर्धा है, स्वतंत्र प्रतिस्पर्धा है। यहाँ आगे वही बढ़ेगा जो अपने कस्टमर यानी उपभोक्ता को सेटिस्फाई यानी संतुष्ट करेगा। तो यहाँ पे स्वतंत्र प्रतिस्पर्धा की एक विशेषता पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं अगली विशेषता की ओर। अगली विशेषता कहती है व्यावसायिक स्वामित्व के विभिन्न प्रारूप। जैसे कि इसके पहले के चैप्टर में आपने देखा, मैंने आपको बताया था सोल प्रोपराइटरशिप, पार्टनरशिप और सहकारी समिति यानी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के बारे में। तो यहाँ पे क्या हुआ, यही जो समितियाँ हैं या यही जो प्रारूप हैं ये इसके विभिन्न प्रारूप हैं। अब मैंने कहा सोल प्रोपराइटरशिप, तो एकल स्वामित्व जैसे कि आप अच्छे तरीके से जानते हैं। फिर मैंने कहा पार्टनरशिप जिसे साझेदारी कहते हैं। फिर मैंने कहा कोऑपरेटिव सोसाइटी जिसे सहकारी समितियां कहते हैं। तो ये इसके विभिन्न प्रारूप हैं। इसके बाद हम अगली विशेषता की ओर बढ़ते हैं जो कि है उपभोक्ता की प्रभुता। जैसे कि आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि जो उपभोक्ता होता है यानी जो कंज्यूमर होता है वो मार्केट का या जो बाज़ार का राजा होता है। कुल मिलाकर के कोई भी व्यवसायी आगे तभी बढ़ सकता है जब इस बाज़ार के राजा को संतुष्ट करेगा और उसकी जितनी भी नीड्स हैं, जितनी भी आवश्यकताएं हैं उसको पूरी करेगा। और इनका यही काम होता है निजी क्षेत्र के व्यवसायियों का या व्यापारियों का कि अपनी उपभोक्ताओं की इच्छा और उनकी नीड्स को पहचानना कि उनकी ज़रूरत क्या है और उनको उनकी ज़रूरत के अनुसार उनकी ज़रूरत की चीज़ें देना। ठीक है, अभी जैसे कि एक अच्छे एग्जांपल ले सकते हैं हम लोग कि फ़ोन पहले पुराने चलते थे, पहले आपने फ़ोन का एक पूरा सिनेरियो देखा होगा, तो पहले टेलीफोन आते थे, फिर उसके बाद छोटा मोबाइल आने लगा, फिर धीरे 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 उसमें चेंजेस आने लग गए। क्यों? क्योंकि टेक्नोलॉजी चेंज हुई और कंज्यूमर की नीड चेंज हुई। अगर ग्रामीण क्षेत्रों में कपड़ों के पहनावे का तरीका देखें और अगर शहरों में देखें तो दोनों में जो है कपड़ों के पहनावे में अंतर है, ठीक है, दोनों के ट्रेंड्स में भी अंतर है। तो दोनों के व्यवसायियों को अपने ग्राहकों को जानना बहुत ज़रूरी है और इसी तरह वो क्या कर सकते हैं, अपने ग्राहकों को संतुष्ट कर सकते हैं। उसी तरह आप देख सकते हैं घर की साज सज्जा, देखिए हर तरह के लोग हर जगह पाए जाते हैं, लेकिन अपने कस्टमर्स को जानना और उनकी आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए उन चीज़ों को उपलब्ध कराना ही एक व्यवसाय का सबसे बड़ा कर्तव्य होता है, जो कि ये निजी क्षेत्र की मुख्य विशेषता के अंतर्गत आता है। आगे बढ़ते हैं अगली विशेषता के लिए। अगली विशेषता कहती है कि पूंजी का विनियोजन। अब इसमें क्या जो होता है, जो निजी जो साहसी होते हैं वो लोग पूंजी का विनियोजन करते हैं। और इसके बाद अगर हम अन्य लक्षणों की बात करें तो अन्य लक्षण कुछ इस प्रकार होते हैं कि यहाँ जो गोपनीयता है वो बनी रहती है। इसके अलावा एकाधिकार तथा शोषण जैसी मनोवृत्ति को बढ़ावा मिलता है कभी-कभी, या इसमें जो श्रम पूंजी के जो संघर्ष हैं वो भी पाए जाते हैं। तो कुछ एक विशेषताएं जो आपने जानी और समझी। आइए अब देखते हैं कौन-कौन से लाभ होते हैं। सबसे पहला लाभ है वो है स्वतंत्रता। जैसे कि आपने विशेषता में जाना है कि व्यवसायी को अपने व्यवसाय को चयन करने का पूरा अधिकार है, ठीक है, अपनी योग्यता के अनुसार, अपने पास निहित पूंजी के अनुसार, ठीक है, अपने कौशल के अनुसार। तो ये पूरी स्वतंत्रता होती है व्यवसायी को कि वह कितनी अच्छी तरीके से कौन सा व्यवसाय चला सकता है और वो कौन सा व्यवसाय चुनता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं दूसरे बिंदु की ओर या दूसरे लाभ की ओर, जो कहता है निजी लाभ की प्रेरणा। मैंने जैसे कि आपको विशेषता में ही समझाया कि निजी लाभ जो है एक प्रेरणा तत्व है, जो कि विशेषता में भी आपने जाना और लाभ भी इसका ही है। ये व्यवसायियों को प्रेरित करता है और अधिक मन लगाकर काम करने के लिए और अधिक समर्पण भाव से काम करने के लिए। आगे बढ़ते हैं, इसका जो तीसरा लाभ होता है वो गोपनीयता होती है। गोपनीयता इसलिए होती है क्योंकि ये लोग जो होते हैं प्रत्यक्ष हित एवं नियंत्रण करते हुए अपने व्यवसाय को आगे बढ़ाते हैं, तो यहाँ पर जो गोपनीयता हमेशा बनी रहती है। अगला जो लाभ है वो कहता है शीघ्र निर्णयन। अब यहाँ पे क्या होता है, मार्केट में जो ट्रेंड चल रहा है उसको समझना और उसके हिसाब से क्विक डिसीजन करना, मतलब शीघ्र निर्णयन करना। इस स्थिति में क्या होता है कि कई बार जो है व्यवसायियों को लाभ भी प्राप्त होता है, अगर लाभ की दृष्टिकोण से देखें कई बार लाभ भी प्राप्त होता है, और कई बार ऐसा होता है कि हानि भी हो जाती है। लेकिन अगर हम लाभ की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो अगर ट्रेंड को सही तरीके से समझा गया कि मार्केट में क्या चल रहा है, मार्केट में किस प्रकार की रिक्वायरमेंट है कस्टमर्स की या उपभोक्ताओं की क्या आवश्यकता है, उस तरीके से अगर वस्तुओं को या सेवाओं को उपलब्ध कराया गया तो वहाँ पे क्या होता है, प्रत्यक्ष लाभ जो है वो सामने आता है। ठीक है, अगले लाभ की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला लाभ कहता है दक्षता एवं कठिन परिश्रम के लिए प्रेरणा देना। अब जब लाभार्जन अच्छा हो रहा है, अब व्यवसायी को दिख रहा है कि निजी क्षेत्र में जब वो व्यवसाय कर रहा है तो वो आगे बढ़ रहा है और उसको बहुत अधिक मात्रा में लाभार्जन हो रहा है, तो क्यों हो रहा है? जब वह अपने पूरे योग्यता का उपयोग करके दक्षता से कार्य कर रहा है और उसके पीछे कठिन परिश्रम कर रहा है, तो ये भी जो है एक उसका इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। क्यों? क्योंकि ये जो है निजी क्षेत्र में काम करने वाले जो लोग हैं उनको प्रेरित करता है कि लाभार्जन करने के लिए आपको और अधिक दक्ष होना पड़ेगा, साथ ही साथ आपको समर्पण भाव से काम भी करना पड़ेगा। अगला लाभ कहता है कि विविधता यानी डिवर्सिटी। कैसे डिवर्सिटी? जैसे मैंने बात की कि उद्योग जो हैं वो अपने उत्पादों में विविधता हमेशा लाते रहते हैं। कैसे लाते रहते हैं? अब जो सिंपल सी नूडल्स की बात करें, पहले एक नूडल चलता था जो आप अच्छे तरीके से वाकिफ़ है जिस ब्रांड नेम से, वो चलने लगा। फिर उसमें कई चेंजेस आए, आटा नूडल्स भी आने लगा, फिर वेज नूडल्स भी आने लगा। अब नूडल्स का सेम टेस्ट फ्लेवर लेते हुए क्या किया गया, अब सोचा गया कुछ वैरायटीज़ लाते हैं इसमें, क्योंकि ये कस्टमर्स को पसंद आ रही हैं हल्की फुल्की भूख के लिए। तो उन्होंने क्या किया कि सूप, अलग-अलग वैरायटी के सूप अवेलेबल कराने लग गए। तो इस तरीके से जो है विविधता आने लगी प्रोडक्ट्स में, नूडल्स में। जैसे मैंने बात करी कि पहले क्या आता था, प्लेन नूडल्स आता था, फिर उसके बाद आटा नूडल्स आने लगा, फिर क्विक टू कुक जो एक एक जो है एक छोटे से पॉट में आपको दिया जाएगा, आप उसमें गर्म पानी डालेंगे और उसको ऐसे स्टेयर करेंगे, हिलाएंगे तो वो अपने आप जल्दी से पक जाता है, मतलब इजी टू ईट या इजी टू कुक भी कहते हैं उसको। ऐसे नूडल्स भी सामने आने लगे। साथ ही साथ जब कस्टमर्स या उपभोक्ताओं का टेस्ट देखा गया कि लोगों को इस तरह का जो टेस्ट है या स्वाद है पसंद आ रहा है, जिसमें हम वैरायटी क्या ला सकते हैं, तो सूप की अलग-अलग वैरायटीज़ आने लग गई। इसके अलावा बहुत सारे पैक्ड फूड ऐसे देखते हैं जो कि तुरंत पैकेट खोलो, उसको ऑयल या तेल में थोड़ा सा छान लो और वो तुरंत रेडी हो जाता है। या उसको पानी में थोड़ा सा क्या भाप दिला दो और वो तुरंत रेडी हो जाता है सॉसेस के साथ खाने के लिए। तो ऐसी बहुत सारी विविधता आई। अगर आप स्कूटर्स में ही देखें तो आजकल कितनी वेराइटीज़ में स्कूटर्स आ रही हैं। मोटर्स की अगर बात करें, कार की श्रृंखला में देखें तो उसमें कितने अलग अलग फीचर्स आ रहे हैं। कार भी अलग अलग ब्रांड्स की बहुत सारी टेक्निकल फीचर्स के साथ आ रही है। मोबाइल की बात करें, मोबाइल में तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से वाकिफ़ हैं कि हर दिन हर पल मोबाइल में हर एक नया मोबाइल लॉन्च होता है और साथ में उसमें नए फीचर्स भी डाले जाते हैं। तो इस तरीके से अलग-अलग जो प्रोडक्ट्स और सेवा जो सर्विसेज देते हैं व्यवसायी, वो क्या लाते हैं, अपने जो उत्पाद है या सेवा है उसमें विविधता लाने की कोशिश करते हैं, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लाभ का अर्जन किया जा सके। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसमें एक और बात आती है सतर्कता की। सतर्कता की बात क्यों आती है? क्योंकि बच्चों यहाँ पर जो है जो संसाधन है, जो निजी क्षेत्र के व्यवसायी हैं, उनका एक मेन एजेंडा होता है कि अपने पास जो चीज़ें हैं या रिसोर्सेस या संसाधन हैं उनको अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया जाए और साथ ही साथ हर तरह की गलतियों से बचा जा सके, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में कोई किसी भी प्रकार का एक्सीडेंट हो, चाहे वो बीमा कंपनी में अगर बीमा का कोई अमाउंट भरने की चीज़ हो, कोई गवर्नमेंट रूल को फॉलो करने का की बात हो, कोई भी क्षेत्र हो, हर जगह वे लोग क्या करते हैं, सतर्कता बरतने की कोशिश करते हैं। अगली जो लाभ है या अगला जो लाभ है वो कहता है मितव्ययता, मतलब जितने भी संसाधन हैं उनका उचित इस्तेमाल करना, वेस्टेज ना होने देना, पूर्ण रूप से इस्तेमाल करके एक अच्छे तरीके से काम को अंजाम देना और जो ऑर्गेनाइजेशन या संगठन का उद्देश्य है उसको पाना, कम खर्च में, वो भी। मितव्ययता का शाब्दिक अर्थ अगर हम लगाएं तो कम से कम खर्च में जो उद्देश्य है या जो कार्य है उसको पूरा करना। अगला जो लाभ है वो कहता है लोचशीलता यानी फ्लेक्सिबिलिटी। अब फ्लेक्सिबिलिटी कैसे समझ सकते हैं इसमें? लोचशीलता की बात करते हैं तो जो निजी व्यवसाय है उसमें लोचशीलता बनी रहती है। अगर हम अन्य गुणों की बात करें तो इसमें कुछ ऐसे अन्य गुण पाए जाते हैं जैसे कि संपूर्ण लाभों पर अधिकार, साथ में व्यक्तिगत गुणों का विकास, संसाधनों का सर्वाधिक कुशल रूप से उपयोग और इसके साथ तकनीकी प्रगति और आत्मविश्वास और आत्मनिर्भरता जैसे जो गुण हैं उनका सामने आना। तो इस तरह के जो लाभ है वो निजी क्षेत्र में हमें दिखाई पड़ते हैं। लाभों को जानने के बाद आइए अब हम देखते हैं कि इनके कुछ दोष क्या हैं।
आइए अब हम देखते हैं निजी क्षेत्र के अवगुण, दोष या हानियाँ। इसमें जो सबसे पहला अवगुण पाया जाता है कि आर्थिक सत्ता के केंद्रीकरण को बढ़ावा देता है, साथ ही साथ ये आर्थिक विषमताओं में वृद्धि करता है। विषमताओं में वृद्धि कैसे करेगा? जो गरीब है वो और गरीब हो जाएँगे, जो अमीर है वो और अमीर हो जाएँगे, तो इस तरह की विषमताओं में यह वृद्धि करता है। इसके बाद अगर हम देखें तो भ्रष्टाचार का बोलबाला होता है। भ्रष्टाचार का बोलबाला क्यों होगा? अगर आर्थिक सत्ता का केंद्रीकरण होगा और आर्थिक विषमताओं में वृद्धि होगी तो इस वजह से क्या हो जाएगा? इस वजह से भ्रष्टाचार का बोलबाला हो जाएगा। और अगर चौथी हानि देखें तो कहता है कि सामाजिक हितों की अनदेखी होती है। व्यवसाय का मुख्य उद्देश्य है कि लाभार्जन करना, लेकिन उसके पहले क्या है, सेवा भावना रखना, कौन सी समाज सेवा या अपने सामाजिक उत्तरदायित्वों को पूरा करना। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि यहाँ पर सामाजिक हितों की अनदेखी हो जाती है और वर्ग संघर्ष को बढ़ावा मिलता है। कैसे वर्ग संघर्ष को बढ़ावा मिलता है? अब जैसे किसी ऑफिस में बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, लेकिन जो जो अमीर लोग हैं वो अलग तरीके से गरीब लोगों से या मध्यम वर्गीय लोगों से व्यवहार करते हैं, जिससे वर्ग संघर्ष को बढ़ावा मिलता है। ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देखते हैं कि शोषण की मनोवृत्ति बढ़ती है। जिनके पास पैसा है वो ताकतवर हैं और वह क्या करते हैं, गरीबों का शोषण करना शुरू करते हैं। तो ये सब जो हानियाँ हैं वो निजी क्षेत्रों के कारण पनपने लग जाती है। इसके बाद और एक हानि बढ़ती है कि दुर्लभ आर्थिक संसाधनों की बर्बादी। अब क्या होता है कि निजी क्षेत्र जो होते हैं तुरंत किसी लाभ को अर्जित करने के लिए तत्काल क्या करते हैं, कुछ चीज़ों को अनदेखी कर देते हैं, जिससे कि जो है देश को क्या हो जाता है, दुर्लभ जो आर्थिक संसाधन होते हैं उसके वो बर्बाद हो जाते हैं। और आर्थिक अस्थिरता, आर्थिक अस्थिरता कैसी होती है? जब तेजी काल या मंदी का क्रम जो होता है समूचे आर्थिक जीवन को क्या कर देता है, छिन्न भिन्न कर देता है, तो वहाँ पर आर्थिक अस्थिरता आती है। इसके अलावा अगर हम अन्य दोष देखें तो इसमें अन्य दोष कुछ इस प्रकार भी हैं कि यहाँ इस तरीके से उतावले निर्णय लिए जाते हैं जिससे कि व्यवसाय को आगे चलकर बहुत सी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। साथ ही साथ यहाँ गोपनीयता के कारण जो है बाहरी लोगों को संदेह होने लगता है, जिससे व्यवसाय को बहुत बड़ी समस्या से गुजरना पड़ सकता है। और जो निजी क्षेत्र है उनको नियंत्रित एवं नियमित करने का जो कार्य होता है वो सरकार का होता है। और कभी-कभी ऐसा भी पाया गया है कि यहाँ पे जो है ट्रेनिंग प्रोग्राम्स नहीं चलाए जाते या प्रशिक्षण नहीं दिया जाता। तो कुछ ये निजी क्षेत्र के दोष या अवगुण थे जो आपने देखे। निजी क्षेत्र को समझने के बाद आइए अब हम आगे बढ़ते हैं, सरकारी क्षेत्रों को जानते हैं।
अब ये जो सरकारी या सार्वजनिक क्षेत्र हैं, जैसे हम इंग्लिश में पब्लिक सेक्टर्स कहते हैं, इन्हें आप किस तरीके से समझ सकते हैं? पब्लिक सेक्टर्स या सार्वजनिक क्षेत्र वे क्षेत्र होते हैं जो कि सरकार के द्वारा स्थापित किए जाते हैं, या हम इसको कह सकते हैं कि ये सरकार के द्वारा नियंत्रित और संचालित किए जाते हैं। अगर हम सार्वजनिक क्षेत्र को और अच्छे तरीके से समझें तो इसमें जो राज्य की स्वामित्व वाले व्यवसाय हैं, इनको भी सम्मिलित किए जाते हैं। अब इसमें क्या होता है, किसी भी व्यवसाय की स्थापना, उसका प्रबंध, उसका नियंत्रण और उसके जितने भी इम्पोर्टेंट कार्य होते हैं या प्रबंधन से रिलेटेड कार्य होते हैं, वो सभी के सभी सरकार द्वारा किए जाते हैं। तो बच्चों, ये तो हुआ सार्वजनिक क्षेत्र के कॉन्सेप्ट। आइए अब इसके अर्थ को जानते हैं।